कि महा हार आज़ कि आज़ कि आज़ कि जीवन से बहुत निराश लगते हो कल संध्या ही आए और आज सुबा ही आ गए हमें ललकार में पराग जोतिशपुर बड़ी सुन्दर जगा है कामदेव ने इसे अपने हाथों से रचा है कि दो चार दिन ठेहर जाते तनिक ठ्रमन कर लेते तब चले आते वैसे भी पराग जोतिशपुर के व कि अच् Southern इस नगरी को कामदेव ने बसाया हाँ कामदेव की इस नगरी में अकेले घूमने का क्या आनंद हाँ कोही तुम्हारे जसी सुन्दर प्रेमी का ये पत्नी हो तो बात भी है रहा अतित्य सत्कार तो हम नहीं स्याएं के वासिस हमें tickly वासिट हम आतित्य करते हैं कि वो हमें अपना जमाई समझ कर हमारा आदर करें धटोत कच तुम आरी लोग विजय का घमंद और गौरव मा के गर्प से लेकर पैदा होते हों ठीक कहती हो परन्तु जहां तक हमारा प्रश्न है हमारा यह घमंद और गौरव आर्यों की तुलना में दूगुना है क् कि हम केवल आर्य महावीर पांडु पुत्र भीम की ही संतान नहीं प्राक्रमी असुर माता हे डंबा के पुत्र भी हैं अच्छा यह वैर्थ का वारताल आप छोड़ो पहले यह बताओ तुम मेरी बुद्धी की परिक्षा चाहती हो यह शस्त्र की पहले बुद्धी परिक् पूछे यादी मैं उत्तर ना दे पाई तो अपनी पराजा स्रीकार कर लोगे तो फिर ध्यान देकर मेरा प्रश्न सुनों मैं तुम्हें कथा सुनाता हूं जो कथा के साथ एक प्रश्न भी है तुम्हें उसका ठीक उत्तर देना होगा मैं तैयार हूं कुछ समय पहले एक बहुत कामुक प्रवेटि का व्यक्ति शरंदीप में रहता था वो एक वैश्य पर मोहित हो गया वैश्य भी उस पर मर्मिटी दोनों ने विवाहत तो नहीं किया किन्तु उनके अनैतिक संबंध से एक पुत्री का जन्म हुआ वैश्य तो वैश्य ही थी कि पुत्री के जन्म के पश्चाद उसका संबंध किसी और व्यक्ति से हो गया और वो उस व्यक्ति के साथ भाग गये पिर क्या हुआ उस कामूक वैश्य से जन्मि उस पूत्री को पालपोस कर बढ़ा किया बड़ी होकर वो युपती सुन्दरता में अपनी से भी आगे निकल गई इतनी अधिक संदर कामिन ही युवती को अपने घर में पाकर वो कामुक व्यक्ति उस पर आसक्त हो गया मैं सुन रही हूं उस कामुक व्यक्ति ने उसकों कन्या से कहा वो उसके पुत्री नहीं उसके उसके पडोसी की कन्या है जिनकी मृत्यू हो चुकी है उसने तो केवल उसको पाल फोसकर बढ़ा किया है वो युवति उस कामुक व्यक्ति के छांसे में आ गई और दोनों में अनैतिक संबंध हो गए इन संबंधों के फल स्वरूप उस युवति ने एक बालिका को जन दिया और अब मैं अपना प्रशन पूछुँ ने जनम लिया वो उसकामुख व्यक्ति की पुत्री थी या दो इत्री पुत्री तो फिर उस ही मां उस व्यक्ति की क्या थी दोनों पुत्रियां यह कैसे संभव है है दो तरी किन्तु एक करन्या इहीं की समय में पुत्री और दो इत्री दोनों तो नहीं हो सकती इसका उत्तर ये है कि शास्त्रों के प्रमान से उस कामों की व्यक्ति ने उन दोनों इस्त्रियों में से किसी से भी विवाह नहीं किया था इसलिए उससे उत्वपन होने वाली संतान से उसका कोई संबंद नहीं बना तो फिर पुत्री जद उत्री का तो प्रश्न ही नहीं उठता तो महार गई हो मोर्वी तुम्हें अपनी पराजा स्विकार करने होगी कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि अग्या लगों दो भूजए एख वबाहन वोज़ दू भूशरा, मैं भोजा, मिन एफ भूड़ी तरूुआ है, हम दोनी है, भी हुआ है, है अ MICHE था, है दोुआ मैं दूव़ी है, दो지 है, है दोले घए दोड़ी है, इपाहनल भी राहनलों जो कर दोड़ी है, है दो आध रहनलों अ कर दो कर दो गाल कर दो कि यदि मेरे तायश्री श्री कृष्ण ने तुझसे विवाह करने की आगया ना दी होती तो आज मैं तेरा वद्ध कर देता क्योंकि तुने इतने नवयुवकों को मौत के घाट उता रहा है कि तेरी हत्या करना कोई पाप ना होता बोल तुझे अपनी पराजे स्विकार है य हुँ आज से आप मेरे स्वामी है और मैं आपकी दासी मुझसे विवाह करके मुझे करतार्थ कीजिए जीत घटोत कचनेलिया युद्ध और अभिमान हार गई तब मौर वी किये समर्पित प्राण किये समर्पित प्राण उदय हुआ फिर प्रेम का निले हृदय और हाथ निश्चय दोनों ने किया दे जीवन भर साथ दे जीवन भर साथ मैं आ गया था आश्री मैंने मोर्वी का अभिमान चूर चूर कर दिया है उसे बुद्धी और बाल दोनों में हरा कर आपकी आगया का पालन भी किया और उसका सिर अपनी पैरों में भी जुका दिया बधाई हो वत्स बहुत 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 बधाई हो हमें विश्वास था कि तुम अवश्य सफल होकर लोटोगे वत्स अभिमान मानव प्रवृत्ती का विकार है सूरी का दोश उसका ग्रहन है और मानव का दोश अभिमान उसे तो तूटना ही चाहिए मोर्वी अपना अभिमान छोड़कर महान हो गई यदि आगया हो तो एक प्रशन पूछूता है श्री आज्या पराय मांगते हैं वत्स तुम तुमेरे अपने हो पूछो क्या प्रशन है तुमारे मन में संसार में ना जाने कितने शूरवीर बल्वान और शक्तिमान नव्योवक हैं तो आपने मोर्वी का अभिमान तोड़ने के लिए मुझे ही क्यों चुना क्यों क्या मोर्वी तुमें अच्छी नहीं लगी वत्स अच्छी लगी बहुत अच्छी लगी किन्तु मेरे प्रशन का ये उत्तर तो नहीं किन्तु तुम ये प्रशन क्यों पूछना जाते हो इसलिए कि आप कोई कारेया कारण नहीं करते हैं आपके मुख से निकला हुआ कोई भी शब्द अर्थ ही नहीं होता है आपके हर आदेश में स्रिष्टी का कोई ना कोई भेद अवश्य छिपा होता है मैं आपके उस आदेश के भेद को जानने के लिए उत्सुक हूँ तो यू कहो वत्स के तुम भविश्य के आंगन में ज्ञाक कर देखना चाहते हो तो यू ही समझ लीजिए किन्तु मैं आपके आदेश का कारण अवश्य जानना चाहता हूँ तो सुनू वत्स यहां संसार में घटनाय उसी समय जन्म लेती है जब महान व्यक्तियों का परसपर मिलन होता है तुम्हारा मोर्वी का मिलन और विवाह कोई साधारण घटना नहीं है तुम महाबली भीम और मायावनी भाविश्री हिडिम्बा के पुत्र हो और मोर्वी स्वयम्मायावनी तुम्हारा ये संबंद भविश्य में ऐसी घटनाओं को जन्म देगा जो तुम दोनों की महनता में और भी व्रिद्धि करेंगे क्यूं वत्स? क्या तुम्हारी सुद्दर से संतुष्टी नहीं हुई? मैं धन्य हो गया तो चलो वत्स इंद्रप्रस्थ चलते हैं तुम्हारा विवाह वहीं संपन्न होगा यदि आग्या हो तो मैं माताश्री के पास हो आँ अवश्य जाओ वत्स विवाह से पहले माता का आशिरवाद लेना यूँ भी तुम्हारा परमधर्म है मैं केवल आशिरवाद लेने नहीं जा रहा हूँ मेरे विवाह में उनकी उपस्तिती अनिवारे है मैं उन्हें अपने साथ इंद्रप्रस्थ लाने जा रहा हूँ किसी भी बहाने से माता के चरण छूना स्वर्ग के द्वार खट खटाने के समान होता है वत्स रहा प्रश्न भावीश्री को इंद्रप्रस्थ लाने का तो अवश्य जाओ प्रयत्न करके देख लो कि आयुश्मान भाव कि अब हारे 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 समत्रेज्य करें boy मेरे रहारे हारे हारा एया म으ह बहरे हारे हारे में आ फम्ट के लुए को खटाओे हारे मेरे मावा प्रन जा मेरे हारे वी हारे ढौत क्वाvisorसिकर लुके वार sana